Subscribe कीजिए the commerce tutor YouTube channel को और बेल आइकन को दबाइए हमारे चैनल से रिलेटेड अपडेट सबसे पहले पाने के लिए।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आनंद और आप देख रहे हैं the commerce tutor. आज के इस वीडियो में हम क्या करेंगे कि कुछ टिपिकल journal entries आपको देख रहा होगा, यहाँ पर लिखा हुआ है, कुछ टिपिकल journal entries को हम करेंगे फॉर प्रैक्टिस। यानी कि देखिए, journal entries का तो कॉन्सेप्ट्स मैंने आपको बता दिया, ट्रेडिशनल अप्रोच से आपको कैसे सोचना है, मॉडर्न अप्रोच से आपको कैसे सोचना है। लेकिन कभी-कभी journal entries में एग्जामिनर क्या कर देता है कि एंट्री तो ईजी पूछता है आपसे, बहुत ईजी, लेकिन उसमें जो क्वेश्चन में लैंग्वेज यूज करता है ना, वो लैंग्वेज थोड़ी सी कंफ्यूजिंग कर देता है और वहां पर बच्चे कर देते हैं गलती। तो आज जो हम यहाँ पर journal entries एक्चुअली जो मैंने यहाँ पर लिख रखी हैं वो हम यहाँ पर देखेंगे और उसकी लैंग्वेज को पढ़ेंगे, सीखेंगे, समझेंगे कि इंस्टीट्यूट या कोई भी क्लास 11 का ही एग्जाम आप दे रहे हो तो आपसे क्या पूछना चाहता है और एंट्री जो है उसको कैसे ठीक से डिकोड करना है कि लैंग्वेज में क्या लिखा है। यानी कि लैंग्वेज भी जो है ना वो कभी-कभी थोड़ी सी ट्रिकी होती है, समझने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, तो उसी को हम करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ मैंने खुद से उठाए हुए हैं randomly journal entries different problem से, बुक से देख के मैंने उठाए हुए हैं, तो उन्हीं को एक एक करके हम करेंगे। तो देखो, सबसे पहला यहाँ पर जो एंट्री है, placed an order to HP company, okay, placed an order to HP company for printers of rupees पंद्रह हजार and amount advanced rupees पाँच हजार। तो हमने HP company, HP company आपको पता है ना प्रिंटर्स बेचती है, उसको प्रिंटर्स के लिए ऑर्डर दिया है। कितने के प्रिंटर्स खरीदने का ऑर्डर दिया है? पंद्रह हजार का, और अमाउंट एडवांस किया है पांच हजार का। अब इस ट्रांजैक्शन को देख के आपको क्या समझ में आता है, ये जो जर्नल एंट्री यहाँ पर दी हुई है, देखो यहाँ पर बताया हुआ है कि हमने एचपी कंपनी को एक ऑर्डर दिया है। क्या दिया है? ऑर्डर। और उसमें क्या बोला है कि पंद्रह हजार के प्रिंटर्स हमको चाहिए, लेकिन क्या हमने पंद्रह हजार अभी पे किया है क्या? नहीं किया। हमने क्या पे किया है अभी? सिर्फ एडवांस का अमाउंट पे किया है पांच हजार का। तो हम जब किसी को कोई ऑर्डर देते हैं, मान लो कि आपने अपने सप्लायर को एक लाख का माल का ऑर्डर दिया है, सिर्फ अभी माल आया भी नहीं है, आपने कोई पेमेंट भी नहीं की है, ठीक है, एडवांस के बारे में भूल जाओ, अभी जस्ट ऑर्डर के बारे में सोचो। ऑर्डर दिया है तो क्या वो जो ऑर्डर है वो ऑर्डर क्या कोई फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है क्या? आपने फ़ोन पे अपने सप्लायर को बोला कि मुझे ये ये माल चाहिए, माल लिखवा दिया, उस माल की वैल्यू मान लो एक लाख रुपए, तो क्या वो ऑर्डर जो आपने दिया क्या वो एक फाइनेंशियल नेचर का ट्रांजैक्शन है क्या? नहीं है, क्योंकि कोई भी यहाँ पर ना आप माल आपके पास आ रहा है, ना सेल परचेज हो रही है, ना आप कोई पैसे दे रहे हो। तो यहाँ पर सिर्फ आप फ़ोन करके ऑर्डर दे रहे हो। कल को आप फ़ोन करके मना भी कर दे सकते हो कि नहीं, जो मैंने ऑर्डर दिया था उसको कैंसिल कर दो, मुझे माल नहीं चाहिए। लेकिन इस लाइन में इंपॉर्टेंट क्या है, अमाउंट एडवांस्ड, ठीक है, यानी कि आपने ऑर्डर दिया, ठीक है, चलो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन नहीं है, लेकिन ऑर्डर के साथ क्या किया आपने, पांच हजार रुपए का आपने अमाउंट एडवांस किया। तो यहाँ जो पंद्रह हजार की फिगर दी हुई है ना, ये आपको कंफ्यूज करने के लिए दी हुई है, इसका यहाँ पर कोई इंप्लीकेशन नहीं है। अभी हमको सिर्फ क्या, किस चीज पे ध्यान देना है, अमाउंट एडवांस रुपीज फाइव थाउजेंड। समझ में आ गई बात? ओके, तो पाँच हज़ार रुपये हमने एडवांस दिए हैं, उसकी जर्नल एंट्री चलो लिखते हैं। तो किसको दिया है? देखो एचपी कंपनी को। तो एचपी कंपनी हमारा क्या है? एक सप्लायर है। ओके, तो यहाँ पर जर्नल एंट्री लिखेंगे, सीरियल नंबर होगा वन और फॉर्मेट वगैरह जैसे आपको दिख रहा है मैंने पहले ही बना रखा है, तो यहाँ पर लिखते हैं। देखो एचपी कंपनी जो है वो हमारा सप्लायर है, तो उसको हमने एडवांस दिया है। किसी भी बंदे को जब आप कोई पैसा एडवांस देते हो तो उसके पास जो पैसा पड़ा हुआ है वो किसका पैसा है? वो आपका ही पैसा है, और उससे आपको फ्यूचर में कुछ बेनिफिट मिलने वाला है। ये जो आपने एडवांस दिया है उससे आपको फ्यूचर में कुछ बेनिफिट मिलने वाला है, तो वो आपका क्या बन जाएगा? एसेट बन जाएगा। ठीक है, इसको अगर आप मॉडर्न अप्रोच से सोचते हो तो ये लॉजिक होगा, और अगर आप ट्रेडिशनल अप्रोच से सोचते हो कि आपने एडवांस दिया तो किसको दिया? एचपी कंपनी। एचपी कंपनी क्या है? एक पर्सन है, ठीक है ना। एचपी कंपनी क्या है? एक आर्टिफिशियल पर्सन है। ओके, तो पर्सनल अकाउंट में डेबिट कौन होता है? द रिसीवर. तो एडवांस का पैसा रिसीव कौन कर रहा है? एचपी कंपनी कर रहा है। तो दोनों ही केस में अगर आप मॉडर्न अप्रोच से सोचो तो एचपी कंपनी को आपने पैसे दिए, उससे आपको फ्यूचर में बेनिफिट मिलने हैं, तो वो बन गया आपका एसेट, तो वो डेबिट होगा, एसेट में इंक्रीज हो रहा है। और ट्रेडिशनल अप्रोच के हिसाब से वो एक पर्सनल अकाउंट है, पर्सनल अकाउंट में वो क्या है? एक रिसीवर है, तो रिसीवर क्या होता है? डेबिट। तो एचपी कंपनी को हमको करना पड़ेगा डेबिट, ठीक है। एचपी कंपनी अकाउंट को करेंगे डेबिट और अमाउंट कितना है? पाँच हजार। अब एडवांस दिया है, यहाँ पर बोला नहीं है कि कैश से दिया है कि बैंक से दिया है, तो आप यहाँ पर टू कैश या बैंक जो भी आपकी मर्जी, ठीक है, मैं ऑब्लिक दे के लिख दे रहा हूँ, टू कैश या बैंक अकाउंट, और इधर आप क्रेडिट कॉलम में भी पाँच हज़ार लिख सकते हो। नरेशन में नहीं लिख रहा हूँ, सिर्फ journal entries जो हम सीख रहे हैं, ठीक है, जहाँ पर इंपॉर्टेंट मुझे लगेगा कि नरेशन यहाँ पर लिखना ज़रूरी है वो नरेशन। वैसे इसका नरेशन होगा being five thousand rupees advance to HP company for purchase of printers, ऐसा आप लिख सकते हो। ओके, एक नंबर हो गया। अब दूसरे में आते हैं, परचेज कैलकुलेटर फॉर रुपीज एक सौ पचास। एक सौ पचास रुपए का हमने क्या खरीदा? कैलकुलेटर। अब यहाँ पर ये देखो ट्रांजैक्शन बहुत ईजी है, ठीक है, इसमें कोई भी हार्ड एंड फास्ट चीज़ नहीं है। कैलकुलेटर खरीदने की एंट्री आपको पता है, लेकिन फिर भी मैंने इसको क्यों लिया, एक कॉन्सेप्ट समझाने के लिए। तो एक कॉन्सेप्ट होता है अकाउंट्स में, वो होता है ग्रुपिंग का, ठीक है। अब ग्रुपिंग में क्या होता है कि जैसे देखो अब बिजनेस में हम क्या खरीदते हैं ना, फर्नीचर्स खरीदते हैं, जैसे कि मान लो टेबल खरीदते हैं, चेयर खरीदते हैं, बुक शेल्फ्स खरीदते हैं, अलमारी खरीदते हैं, कितने सारे अलग अलग टाइप के फर्नीचर चाहिए होते हैं हमको। तो ये जो फर्नीचर है जब आप डेबिट करते हो अकाउंट्स में तो आप क्या टर्म यूज करते हो? आप फर्नीचर टर्म यूज करते हो, है कि नहीं? फर्नीचर टर्म यूज करते हो आप। थोड़ी ना टेबल जब खरीदते हो तो टेबल अकाउंट डेबिट, चेयर जब खरीदते हो तो चेयर अकाउंट डेबिट, या आपने मान लो कि अलमारी खरीदा तो अलमारी अकाउंट डेबिट, ऐसा तो कोई नहीं करता, ठीक है ना। या आप मान लो कि कोई आ, आपकी फैक्ट्री है, वहां पर अलग अलग टाइप के मशीन्स है, कोई ग्राइंडर मशीन है, कोई मिक्सर मशीन है, कोई क्रशर मशीन है, ऐसे अलग अलग टाइप। तो आप crusher account debit, grinder account debit ऐसा थोड़ी करते हो, आप मशीन अकाउंट डेबिट लिखते हो। तो बहुत सारे सिमिलर नेचर के आइटम्स अगर हम अकाउंट्स में खरीदते हैं ना, तो उसको एक कॉमन चीज में आ, क्या कहते हैं, ग्रुप कर देते हैं, ग्रुप कर देते हैं। जैसे कि मान लो ये कैलकुलेटर जो है, यहाँ पर जिस चीज के बारे में लिखा हुआ है, ये कैलकुलेटर क्या है, इसको आप बोल सकते हो कि ये ऑफिस स्टेशनरी है या ऑफिस इक्विपमेंट है, कह सकते हैं ना। कैलकुलेटर क्या है हमारा, ऑफिस इक्विपमेंट है जो ऑफिस में हम यूज करते हैं, या ऑफिस स्टेशनरी है। तो आप इसको जब परचेज की एंट्री करोगे तो क्या कैलकुलेटर अकाउंट डेबिट लिखोगे क्या? नहीं, कैलकुलेटर नहीं, आप इसमें ऑफिस इक्विपमेंट, एक अच्छा टर्म है ऑफिस इक्विपमेंट। अगर आपको लिख दिया कि स्टेपलर परचेज किया है, पंचिंग मशीन परचेज किया है, स्टेपलर के पिन्स परचेज किए हैं, ए फोर पेपर परचेज किया है, तो ये सब चीज़ आपको जब डेबिट करना होगा तो आप लिखोगे ऑफिस इक्विपमेंट या ऑफिस स्टेशनरी, ठीक है, उस हेड में दोगे। तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर, ग्रुपिंग कर रहे हैं, छोटी छोटी इनसिग्निफिकेंट चीज़ों की हम ग्रुपिंग करके एक हेड बना रहे हैं। तो चलो कैलकुलेटर की जो है एक सौ पचास रुपये का कैलकुलेटर खरीदा है, उसके एंट्री कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो हम एंट्री लिखेंगे वो है कैलकुलेटर अकाउंट डेबिट नहीं लिखेंगे, ठीक है। कैलकुलेटर एक एसेट है, आपके बिजनेस में आ रहा है तो इंक्रीज हो रही है, लेकिन कैलकुलेटर का जनरली लाइफ स्पैन हम मानते हैं कि एक अकाउंटिंग पीरियड से कम ही चलेगा। ओके, यहाँ पर देखो मटेरियलिटी का भी एक कॉन्सेप्ट आ जाता है कि जो चीज़ें मटेरियल नहीं है उसके बारे में ज़्यादा सोचना नहीं। अभी एक सौ पचास रुपये का कैलकुलेटर को आप एसेट की तरह बुक करके बैलेंस शीट में एसेट्स में थोड़ी ना दिखाओगे, इसको आप एक्सपेंडिचर में ही हम लोग बुक कर देते हैं क्योंकि इसका अमाउंट जो है बहुत छोटा होता है, इमेटेरियल होता है। तो ऑफिस स्टेशनरी अकाउंट डेबिट आप कर दो इसमें, ऑफिस स्टेशनरी अकाउंट को कर देंगे डेबिट और टू करेंगे, मान लो कैश में खरीदा एक सौ पचास रुपये का कैलकुलेटर, तो टू कैश अकाउंट एक सौ पचास रुपये, ठीक है। आशा करता हूं कि इसमें कोई दिक्कत नहीं है। देखो यहां पर एक चीज मैंने आपको और बताई, मटेरियलिटी के कॉन्सेप्ट के हिसाब से कैलकुलेटर जो है वो उसको हम एसेट नहीं मानेंगे, बस एक नॉर्मल खर्चा मान लेंगे। क्यों? क्योंकि ये जो अमाउंट है ना इसकी एक सौ पचास रुपए की, ये ज़्यादा सिग्निफिकेंट नहीं है, बहुत छोटा सा इनसिग्निफिकेंट अमाउंट है। तो मटेरियलिटी कॉन्सेप्ट के हिसाब से इसको आप खर्चा भी दिखा दोगे तो भी चलेगा। हो सकता है कि ये कैलकुलेटर आपका एक साल से ज़्यादा चल जाए, आपको अगले साल में भी बेनिफिट दे दे, लेकिन अमाउंट ही इतना छोटा है कि उतना सोचना ही नहीं है कि इसको एसेट में बुक करना है या इसकी डेप्रिसिएशन चार्ज करनी है, ये सब कुछ हमको सोचना नहीं है, सीधा इसको खर्चे में बुक कर देना। ओके, अब तीसरी एंट्री देखो यहाँ पर क्या लिखा है, paid to mister Singh rupees ten thousand. तो मिस्टर सिंह को हमने दस हज़ार रुपये पे किए हैं। ओके, तो मिस्टर सिंह को जो दस हज़ार रुपये पे किए हैं वहाँ पर ऑन अकाउंट लिखा हुआ है, ऑन अकाउंट। अब इस ऑन अकाउंट का मतलब क्या है, मिस्टर सिंह का हमारे बुक्स में एक अकाउंट है और वो अकाउंट के हिसाब से मिस्टर सिंह को हमसे कुछ पैसे मिलने हैं और हमने मिस्टर सिंह को दस हज़ार रुपये पे किए। तो सिंपल सी एंट्री है, पेड टू मिस्टर सिंह दस हज़ार लिख सकता था, लेकिन ये ऑन अकाउंट लिख के हो सकता है कि आपको कंफ्यूज कर दे कि ऑन अकाउंट मतलब क्या मैंने बैंक अकाउंट से पे किया है, ऐसा नहीं सोचना है। ऑन अकाउंट मतलब मिस्टर सिंह का जो हमारे बुक्स में अकाउंट है, खाता जो खुला हुआ है, उसी के तहत हमने दस हज़ार पे किए, यानी कि मिस्टर सिंह को ज़रूर हमारे बिजनेस से दस हज़ार या उससे ज़्यादा रुपए मिलने थे और हमने उसी रिगार्ड में उसको दस हज़ार रुपये पे किए। तो चलो इसकी एंट्री बना लेते हैं। मिस्टर सिंह को हमने दस हज़ार रुपये पे किया है, उसकी एंट्री थर्ड पॉइंट। तो मिस्टर सिंह को जब हम पे करेंगे तो अगर आप ट्रेडिशनल मेथड से सोचो तो मिस्टर सिंह एक पर्सन है और पर्सन क्या है, रिसीवर है, ठीक है। मिस्टर सिंह को पैसे हम दे रहे हैं यहाँ पर, तो मिस्टर सिंह रिसीवर है तो वो डेबिट होगा। अगर आप यहाँ पर ऐसे सोचो मॉडर्न अप्रोच के हिसाब से कि मिस्टर सिंह जो है हमारा एक क्रेडिटर था, ठीक है, क्योंकि हमको उसको पैसे देने थे तो हमारी एक लाइबिलिटी थी मिस्टर सिंह को पे करने की। अब क्या हो रहा है कि वो लाइबिलिटी कम हो रही है। कैसे कम हो रही है? क्योंकि मिस्टर सिंह को हम पैसे दे दे रहे हैं, तो एक लाइबिलिटी हो रही है कम। तो लाइबिलिटी में मॉडर्न अप्रोच में जब इंक्रीज होता है तो करते हैं क्रेडिट, और जब डिक्रीज होता है तो क्या करते हैं, डेबिट। तो मिस्टर सिंह हमारी थी लाइबिलिटी क्योंकि वो हमारा क्रेडिटर था, उसको पेमेंट करना था। अब हम उसको दे रहे हैं पैसे, तो लाइबिलिटी जो है वो हमारी हो रही है डिक्रीज। ओके, तो यहाँ पर लिखते हैं mister Singh account debit to, अब आप आ, मान लो कुछ भी कैश से पेमेंट किया तो कैश मान लो, बैंक अकाउंट से पेमेंट किया तो बैंक मान लो, तो मैं यहाँ पर कैश ऑब्लिक बैंक अकाउंट लिख देता हूँ। और कितना पेमेंट किया था हमने, दस हज़ार, ठीक है। तो ये एंट्री भी हो गई। अब चौथे में आ जाते हैं, चौथा क्या है देखते हैं। चौथे में देखो ये वाला इजी है और अच्छा भी है। Paid rent of building by cheque rupees पाँच हज़ार, half of the building is used by the proprietor for residential purpose. देखो कितनी स्मार्टली चीजें यहां पर लिख दी हैं। रेंट दिया है आपने, क्या दिया है आपने, रेंट दिया है। किस चीज का दिया है, बिल्डिंग का। कैसे दिया है, चेक से। तो तीन इंफॉर्मेशन दे दिया है यहां पर, ठीक है। रेंट दिया है चेक से, यानी कि बैंक अकाउंट के थ्रू पेमेंट होगी, पांच हजार रुपए रेंट दिए। अब क्या बोला है कि half of the building is used by the proprietor for residential purpose. अब ये जो दुकान का मालिक है ना, उसने एक बिल्डिंग भाड़े पे ली है, ऊपर के फ्लोर में वो रहता है, नीचे के फ्लोर में बिजनेस करता है। क्या करता है, ऊपर के फ्लोर में रहता है, नीचे के फ्लोर में बिजनेस करता है। यहां पर हमने जो रेंट पे किया है, मान लो कि ये बिल्डिंग है, ठीक है, ये इसका हाफ पोर्शन है, यहां पर है हमारी शॉप, दुकान, ओके, और यहां पर हम रहते हैं, ठीक है, ये हमारा होम है।
अब टोटल बिल्डिंग जो है, इस टोटल बिल्डिंग का भाड़ा है पाँच हज़ार रुपये। तो इसका मतलब इस पार्ट का भाड़ा हम बोल सकते हैं कि पच्चीस सौ रुपये है और इस पार्ट का भाड़ा पच्चीस सौ रुपये है। ओके, बता सकते हैं ऐसा। तो बिजनेस के पैसे से उसने रेंट दे दिया पाँच हजार रुपये, जिसमें आधा बिल्डिंग वो खुद के लिए यूज करता था। तो इतने पोर्शन का जो उसने भाड़ा दिया, क्या हम बोल सकते हैं कि उसने अपना पर्सनल खर्चा बिजनेस के पैसे से किया? ऑब्वियसली बोल सकते हैं, क्योंकि उसका पर्सनल रहने का स्पेस का भाड़ा जो है वो तो बिजनेस का ट्रांजैक्शन नहीं हो सकता। एंटिटी कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि बिजनेस अलग, ओनर अलग, बिजनेस के ट्रांजैक्शंस अलग और ओनर के पर्सनल ट्रांजैक्शंस अलग, उसको बिजनेस से मिक्स नहीं करना है, उसको बिजनेस का खर्चा नहीं मानना है। तो यहाँ पर इस पार्ट का रेंट जो होता है हमारा पच्चीस सौ रुपया का, ये हम बोलेंगे कि ओनर का पर्सनल खर्चा जो है वो बिजनेस ने कर दिया। तो एक तरह से ये क्या हो गया, हमारा ड्राइंग्स हो गया। ओनर ने अपने पर्सनल खर्चे के लिए बिजनेस से रुपए निकाल लिए, बस यही हम मानेंगे। ओके, तो यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये का जो रेंट पे किया है ना, उसमें बिजनेस के लिए रेंट सिर्फ पच्चीस सौ है और बाकी पच्चीस सौ हो जाएगा ड्राइंग्स। समझ में आ गई बात, बिल्कुल आसान है। ओके, तो चलो यहाँ पर लिखते हैं। सबसे पहले देखो क्या क्या एंट्रीज होगी। कैश तो आपके बिजनेस से चला गया पाँच हज़ार रुपये, तो सबसे पहले ना हम ये क्रेडिट वाला पार्ट एक बार लिख लें, टू कैश अकाउंट। जो पार्ट आपको इजी लगे ना कि ये एस्पेक्ट समझ में आ गया उसको पहले लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, लेकिन ऊपर डेबिट के लिए थोड़ा सा स्पेस छोड़ देना। तो टू कैश अकाउंट जो है पाँच हज़ार रुपये बिजनेस से तो चला गया। अब ढाई हज़ार रुपये किसके लिए गया, रेंट के लिए। रेंट क्या है बिजनेस का, एक एक्सपेंस है। ओके, रेंट एक खर्चा है। तो मॉडर्न अप्रोच क्या बोलता है कि जब भी कोई एक्सपेंस इंक्रीज होगी, रेंट हो रहा है मतलब हमारा खर्चा बढ़ रहा है, खर्चा हो रहा है, तो रेंट जब कोई भी एक्सपेंस जब इंक्रीज होगी तो क्या करेंगे, उसको डेबिट। तो यहां पर एक बार लिखते हैं रेंट अकाउंट और इधर लिखते हैं डेबिट। लेकिन रेंट कितने का है, पच्चीस सौ का, तो पच्चीस सौ का डेबिट तो अभी भी करना बाकी है। ओके, तो यहां पर एक बार पच्चीस सौ अमाउंट लिख लेते हैं। यहां पर कौन सी एंट्री लिखेंगे हम, कौन सा अकाउंट लिखेंगे, ड्राइंग्स अकाउंट। क्यों? क्योंकि कैपिटल एक लाइबिलिटी है, कैपिटल जब बढ़ती है तो हम क्या करते हैं, उसको क्रेडिट करते हैं लाइबिलिटी। कैपिटल का उल्टा है ड्राइंग्स, तो ड्राइंग्स जब हो रहा है तो उसको क्या करना पड़ेगा, डेबिट। ओके, तो ड्राइंग्स अकाउंट को करेंगे डेबिट। और अगर आप ट्रेडिशनल अप्रोच से सोचो, ठीक है, गोल्डन रूल्स वाले अप्रोच से अगर सोचो, तो ड्राइंग्स क्या है, एक पर्सनल अकाउंट है। क्यों? क्योंकि ये ओनर को रिप्रेजेंट करता है। जब भी ओनर कोई पैसा लेके जाता है तो उसको हम ड्राइंग्स अकाउंट के थ्रू लिखते हैं। तो यहां पर जो पच्चीस सौ रुपए निकले हैं हमारे बिजनेस से रेंट के तौर पर, ये ओनर का पर्सनल फ्लैट या पर्सनल स्पेस का रेंट दिया है हमने, तो ये जो पैसे निकले हैं ये किसने रिसीव किया, एक तरह से बोलो तो ओनर ने रिसीव किया है। तो ओनर यहाँ पर क्या है, रिसीवर। तो डेबिट किसको करते हैं हम पर्सनल अकाउंट में, रिसीवर को, इसलिए ड्राइंग्स अकाउंट का हमने कर दिया डेबिट। ओके, हो गई एंट्री हमारी। अब चलते हैं पांचवें पॉइंट पे, चौथा तक तो हमने कर लिया। अब देखो यहां पर क्या लिखा है, goods returned of list price rupees ten thousand purchased from Amrit at twenty percent trade discount.
अब देखो ट्रिकी लैंग्वेज को देखो, यहाँ पर लैंग्वेज कितना ट्रिकी है। देखो goods return of list price rupees दस हजार, हमने गुड्स रिटर्न किया है, ओके, हमने गुड्स रिटर्न किया है, दस हजार की लिस्ट प्राइस थी उसकी, दस हजार का गुड्स रिटर्न नहीं किया है। ध्यान से देखना क्या लिखा है, हमने गुड्स रिटर्न किए हैं जिसकी लिस्ट प्राइस दस हजार रुपया थी और उसको हमने परचेज किया था अमृत से एट ट्वेंटी परसेंट ट्रेड डिस्काउंट। अमृत से हमने परचेज किया था ये गुड्स, ओके, लिस्ट प्राइस थी दस हज़ार और ट्वेंटी परसेंट हमको ट्रेड डिस्काउंट मिला था, तो दस हज़ार पे हमको कितना डिस्काउंट मिला था, दो हज़ार रुपये। दस हज़ार का ट्वेंटी परसेंट दो हज़ार रुपये होता है, तो हमने एक्चुअली परचेज कितना में किया था, आठ हज़ार में। ओके, अब हम उस गुड्स को क्या कर रहे हैं, रिटर्न कर रहे हैं। तो देखो कितना कंफ्यूजिंग बना दिया है, यहाँ पर लिख दिया goods return of list price rupees ten thousand. अब इसको आपको देख के लगेगा कि दस हज़ार के गुड्स हम रिटर्न कर रहे हैं। दस हज़ार के गुड्स आप नहीं रिटर्न कर रहे हो, आप गुड्स रिटर्न कर रहे हो इतने जिसकी लिस्ट प्राइस दस हज़ार रुपए थी और आपने इसको खरीदते वक्त बीस परसेंट डिस्काउंट पाया था, और किससे परचेज किया था, अमृत से। तो कितने के गुड्स हम रिटर्न कर रहे हैं, आठ हज़ार के। ओके, आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा, बिल्कुल ईजी है, सिर्फ लैंग्वेज जो है थोड़ा सा कंफ्यूजिंग था। तो गुड्स हम जब भी रिटर्न करते हैं तो कौन से अकाउंट यूज करते हैं बोलो, परचेज रिटर्न अकाउंट, ठीक है। तो परचेज रिटर्न हमारे लिए क्या है, जब परचेज करके लाए थे तो परचेज हमारी एक्सपेंस थी। अब परचेज रिटर्न को आप बोल सकते हो कि एक्सपेंस कम हो रही है, परचेज की एक्सपेंस क्या हो रहा है, परचेज रिटर्न से कम हो रही है। तो एक्सपेंस जब भी कम होगी तो उसको करेंगे क्रेडिट, एक्सपेंस जब बढ़ेगी तो उसको करेंगे डेबिट। तो परचेज रिटर्न को तो हम क्रेडिट करेंगे। अब डेबिट किसको करेंगे, देखो गुड्स हमने किससे खरीदा था, अमृत से, ठीक है। पूरा मॉडर्न अप्रोच से आपको समझाऊंगा। अमृत से जब आप गुड्स खरीद के लाए थे तब ये गुड्स तो हमने आठ हज़ार में खरीदा था, ये बात हमने डिस्कस कर ली। दस हज़ार के गुड्स पे हमको बीस परसेंट ट्रेड डिस्काउंट मिला था, तो दो हज़ार डिस्काउंट मिल गया था, तो हमने आठ हज़ार में खरीद के लाया था। तो जब आप गुड्स खरीद के लाए थे तो अमृत को आपको आठ हज़ार रुपये पे करने की एक लाइबिलिटी थी, ठीक है। हम यहाँ पर मान रहे हैं कि हमने क्रेडिट में परचेज किया था क्योंकि यहाँ पर नाम दिया हुआ है, तो अमृत से आपको, अमृत को आपको आठ हज़ार पे करने की एक लाइबिलिटी थी। अब आप जब गुड्स ही रिटर्न कर दे रहे हो तो क्या अब अमृत को आठ हज़ार रुपये पे करने हैं क्या? नहीं सर, क्यों नहीं करने? क्योंकि गुड्स ही तो सर वापस कर दे रहे हैं, तो पैसे क्यों देने अब? तो गुड्स आप वापस कर दे रहे हो, इसके कारण आपको अमृत को जो आठ हज़ार रुपये देने थे वो लाइबिलिटी भी तो कम हो रही है। तो अमृत अकाउंट जो है वो आपका लाइबिलिटी था, आपका क्रेडिटर था, अब उसको पैसे नहीं देने पड़ेंगे तो लाइबिलिटी हो रही है कम। जब लाइबिलिटी कम होती है तो उसको डेबिट करते हैं। ओके, तो सबसे पहले ओ, एक मिनट, अमृत अकाउंट को हम करेंगे डेबिट, कितने का, आठ हजार का। ओके, और टू क्या करेंगे, परचेज रिटर्न अकाउंट, ठीक है, ये भी आठ हजार।
ठीक है, बिल्कुल सिंपल, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, कोई टेंशन नहीं है। ओके, अब आते हैं अगले एंट्री में। अगला एंट्री क्या है हमारा, आ, ये वाला छठा, received from Bharat cash rupees twenty thousand, allowed him discount rupees five thousand. तो हमने भारत से कैश रिसीव किया है ट्वेंटी थाउजेंड का और अलाउ किया है डिस्काउंट पाँच सौ का। तो देखो बोलो तो इसकी एंट्री क्या होगी, क्या हम बीस हज़ार रुपये से माइनस पाँच सौ कर दें और बोलें कि हमने उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये रिसीव किए हैं, क्या ये एंट्री होनी चाहिए क्या बताओ? ये एंट्री होनी चाहिए क्या? या ऐसा होना चाहिए कि हमने बीस हज़ार पाँच सौ रिसीव करना था, उससे पाँच सौ रुपये डिस्काउंट दे दिए और रिसीव किया बीस हज़ार, ये होना चाहिए कि पहले वाला होना चाहिए? देखो सोचो अच्छे से। और यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ है, received from Bharat cash rupees बीस हज़ार। यहाँ पर ध्यान दो, यहाँ पर बोल ही दिया कि भारत से हमने बीस हज़ार रुपये कैश रिसीव किए हैं, ठीक है। तो क्लियर कट ये तो समझ में आता है कि बीस हज़ार रुपये कैश हमारे पास आए हैं और उसको डिस्काउंट दिया पाँच सौ का, मतलब हमको उससे मिलना कितना था, मिलना था बीस हज़ार पाँच सौ। ओके, उसमें से बीस हज़ार कैश तो हमको मिल गया। देखो क्लियरली लिखा हुआ है कि received from Bharat cash rupees बीस हज़ार, तो बीस हज़ार कैश ले लिया और पाँच सौ रुपये डिस्काउंट दे दिया, यानी कि टोटल उससे कितना लेना था, टोटल उससे बीस हज़ार पाँच सौ लेना था, तभी तो आपने बीस हज़ार लिया और पाँच सौ रुपया डिस्काउंट दे दिया, इसका मतलब बीस हज़ार पाँच सौ लेना था ना। तो भारत से हमको लेना था, तो भारत हमारे कितने का डेटर रहा होगा, बीस हज़ार पाँच सौ का डेटर रहा होगा। ओके, और उससे हमने बीस हज़ार रुपये लिए और उसको पाँच सौ रुपये डिस्काउंट दिया। तो इसकी एंट्री क्या होगी, बहुत लोग ऐसा सोच सकते हैं कि बीस हज़ार रुपये टोटल लेने थे और पाँच सौ रुपये डिस्काउंट ले लिया तो नेट में हमने शायद उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये लिया है, लेकिन ऐसा नहीं है। Received from Bharat cash rupees बीस हज़ार, इस वर्ड पे अगर आप स्ट्रेस दोगे इस सेंटेंस पे तो आपको पता चल जाएगा कि बीस हज़ार तो कैश में ले ही लिए हैं और साथ में पाँच सौ डिस्काउंट दिया, यानी कि टोटल बीस हज़ार पाँच सौ की उसका जो अकाउंट है वो हमने क्लियर कर दिया, उसमें बीस हज़ार रुपये लिया और पाँच सौ रुपये डिस्काउंट दिया। तो यहाँ पर एंट्री क्या बनेगी बोलो, रुको एक सेकेंड। सबसे पहले जो कैश हमने रिसीव किया उसको कर देते हैं डेबिट, क्योंकि कैश जो है एसेट है, बिजनेस में इंक्रीज हो रहा है, जब कैश रिसीव करेंगे तो कैश इंक्रीज होगा तो उसको डेबिट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर बीस हज़ार रुपये हमको कैश मिले तो कैश को तो डेबिट कर देंगे। अब साथ में क्या है, पाँच सौ रुपये का डिस्काउंट है। अब डिस्काउंट जो हमने आ, किसको, अमृत नाम है ना, आ, हाँ नहीं क्या नाम है, भारत। तो डिस्काउंट जो हमने भारत को दिया है पाँच सौ रुपये, वो डिस्काउंट हमारे लिए इनकम है कि एक्सपेंस है? आपने किसी को डिस्काउंट दिया आपके लिए एक्सपेंस है, ओके, इसमें तो कोई डाउट नहीं है, ऑब्वियसली एक्सपेंस है। एक्सपेंस यहाँ पर पाँच सौ रुपये का हमारा हो रहा है, यानी कि एक्सपेंसेस बढ़ रहे हैं, तो क्या करना पड़ेगा, डेबिट। तो यहाँ क्या लिखेंगे, डिस्काउंट अलाउड अकाउंट डेबिट पाँच सौ रुपये। अब ये कैश जो आपने रिसीव किया और ये डिस्काउंट जो आपने अलाउ किया, किसको किया? भारत को किया। तो भारत के अकाउंट को आपको कितने से क्रेडिट करना पड़ेगा? देखो भारत हमारा एक डेटर था, हमारा एक एसेट था, उससे हमको बीस हज़ार पाँच सौ रुपये मिलने थे, उसके जगह पर हमने कैश रिसीव कर लिया बीस हज़ार और पाँच सौ का डिस्काउंट दे दिया। तो भारत से जो बीस हज़ार पाँच सौ मिलने थे वो तो अब नहीं मिलेंगे। भारत जो हमारा डेटर था वो डेटर तो कम हो जाएगा, तो हमारी एक एसेट में गिरावट आ रही है। तो एसेट जब डिक्रीज होता है तो उसको क्या करते हैं? क्रेडिट। तो यहाँ पर भारत अकाउंट को टू भारत अकाउंट को क्रेडिट करेंगे बीस हज़ार पाँच सौ से। बीस हज़ार पाँच सौ से क्यों? क्योंकि बीस हज़ार पाँच सौ का उसका हिसाब हमने क्लियर कर दिया। बीस हज़ार का नहीं, बीस हज़ार पाँच सौ का हिसाब क्लियर किया, क्योंकि बीस हज़ार रुपये कैश में रिसीव किए हैं और पाँच सौ रुपये का उसको डिस्काउंट दिया है, तो टोटल बीस हज़ार पाँच सौ का हिसाब उसका क्लियर हो गया। ओके, समझ में आता है? हाँ सर समझ में आता है, ईजी है, उतना कोई टफ तो है नहीं कि नहीं समझ में आए। ओके, सिर्फ लैंग्वेज जो है ना, लैंग्वेज ही कठिन है, एंट्रीज ईजी है, आपको पता है एंट्रीज, लेकिन लैंग्वेज थोड़ा सा कठिन है। Received from A rupees अड़तीस हजार in settlement of his dues of rupees चालीस हजार इन कैश। देखो क्या लिखा है, ए कोई बंदा है, उससे हमने अड़तीस हजार रुपया रिसीव किया कैश में, और लिखा है in settlement of his dues of rupees चालीस हजार, in settlement of his dues of rupees चालीस हजार, यानी कि ये जो बंदा है मिस्टर ए, उसका टोटल ड्यूज कितना था? उसका टोटल ड्यूज था चालीस हजार, और उसकी सेटलमेंट में, उस पूरे ड्यूज की सेटलमेंट में उसने हमको कितना दिया? अड़तीस हजार, यानी कि दो हजार रुपए हमने उसको डिस्काउंट दे दिए। ओके, उसने आके हाथ पैर जोड़ लिए कि देख भाई तु, तुझको मुझसे चालीस हजार लेने थे पर मेरे पास अड़तीस हजार ही हैं, इससे ज़्यादा मैं अभी दे नहीं सकता, ठीक है, ये अड़तीस हजार ले और मेरा हिसाब खत्म कर। क्या बोल रहा है वो? अड़तीस हजार ले और मेरा हिसाब खत्म कर, यानी कि अड़तीस हजार के बदले में आपने चालीस हजार का हिसाब खत्म कर दिया, सेटल कर दिया, तो इसका मतलब दो हज़ार रुपये डिस्काउंट दे दिए, दो हज़ार रुपये का आपने लॉस या लॉस बुक किया, ठीक है, या एक्सपेंसिव बोल लो, डिस्काउंट तो रेगुलर एक्टिविटी है, इसको लॉस नहीं बोलना चाहिए, बिजनेस में हमेशा होती रहती है। तो दो हज़ार का आपने डिस्काउंट दे दिया तो आपका दो हज़ार का एक एक्सपेंस हो गया। तो यहाँ पर ये याद रखना, in settlement of his dues लिखा हुआ है, settlement of his dues, settlement word बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी आगे आपको पता चलेगा। तो यहाँ पर इसकी एंट्री रिकॉर्ड कर लेते हैं, कितना पैसा रिसीव किया हमने? अड़तीस हज़ार, तो कैश अकाउंट को डेबिट कर देंगे अड़तीस हज़ार। अब और कैश अकाउंट क्यों डेबिट हो रहा है ये तो आपको समझाने की जरूरत नहीं, आप ऑलरेडी समझ चुके हो, ठीक है, कैश अकाउंट डेबिट हो रहा है। और किससे पैसा मिल रहा है? और सॉरी, यहाँ पर डिस्काउंट हमने दिया है, डिस्काउंट अलाउड अकाउंट डेबिट, कितने का डिस्काउंट दिया है? दो हज़ार का। और किससे पैसे मिल रहे हैं हमको? मिस्टर ए से, तो टू ए अकाउंट लिखते हैं। और कितने का हिसाब उसका टोटल सेटल कर दिया हमने? चालीस हज़ार का।
तो ए से जो चालीस हज़ार हमको मिलने थे, ए हमारा एक डेटर था, एसेट था, ए से चालीस हज़ार मिलने थे, अब हमने उससे कैश अड़तीस हज़ार ले लिया और उसको दो हज़ार का डिस्काउंट दे दिया। तो अब क्या ए से और चालीस हज़ार लेने हैं क्या नहीं लेने हैं, तो उस डेटर को, उस एसेट को कम करना पड़ेगा। ओके, तो एसेट में जब गिरावट आती है, जब डिक्रीज होती है, तो क्या करना पड़ता है, क्रेडिट। तो इसलिए हमने यहाँ पर मिस्टर ए अकाउंट को कर दिया चालीस हज़ार से क्रेडिट, क्योंकि उसका पूरा हिसाब जो है वो अब खत्म हो गया। उससे हमने कैश अड़तीस हज़ार लिया और डिस्काउंट उसको दो हज़ार रुपये दे दिए। ठीक है, अब देखते हैं आठवां पॉइंट क्या है। रिसीव्ड फ्रॉम अमृत रुपीज़ पचास हज़ार by cheque on account against dues of rupees साठ हज़ार। अब बताओ, ध्यान से सोचना, पिछले ट्रांजैक्शन के रिस्पेक्ट में सोचना। देखो मैं सात नंबर और आठ नंबर दोनों आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूं, ठीक है, दोनों आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूं। यहां क्या लिखा है, यहां पर लैंग्वेज देखो, रिसीव्ड फ्रॉम अमृत रुपीज पचास हजार by cheque, okay, on account against dues of rupees साठ हजार। यानी कि हमने अमृत से पचास हजार रुपए रिसीव किया, बाई चेक रिसीव किए, चलो बैंक अकाउंट के थ्रू एंट्री हो रही है, और on account against dues of rupees साठ हजार। ऑन अकाउंट बोला है यहाँ पर, फुल सेटलमेंट बोला है क्या? सेटलमेंट नहीं बोला है, ऑन अकाउंट बोला है। यानी कि मिस्टर अमृत का हमारे बिजनेस में एक अकाउंट चल रहा है, यानी कि उससे कुछ लेन देन है, उसका एक खाता खुला हुआ है और हमको उससे पैसे मिलने हैं, ठीक है, इसीलिए तो हम रिसीव कर रहे हैं। अब उससे हमको कितने मिलने हैं टोटल, उसके ड्यूज हैं साठ हजार और उस ड्यूज के रिस्पेक्ट में उसने हमको अभी पचास हजार दिया है, ठीक है। फुल सेटलमेंट की बात नहीं की गई है, याद रखना, फुल सेटलमेंट की बात यहां पर नहीं की गई है। यहां पर बोला गया है कि मिस्टर अमृत साठ हजार रुपए उससे हमको मिलने हैं और उसी हिसाब के चलते उसने हमको अभी पचास हजार दिए हैं। ऐसा तो होता ही है बिजनेस में, कोई कस्टमर से अगर आपको एक लाख रुपए मिलने हैं मान लो, तो क्या एक ही बार में एक लाख रुपए दे के जाएगा क्या? ऐसा जरूरी है क्या? हो सकता है कि अच्छा कस्टमर हो, आपका पूरा ड्यूज जो है एक बार में क्लियर कर दे, लेकिन कोई कस्टमर ये भी तो बोल सकता है कि मेरा तो एक लाख का हिसाब है बिजनेस में, लो सत्तर हजार अभी ले लो, बाद का पैसा बाद में देखेंगे, ठीक है, कुछ दिनों बाद दे देंगे तीस हजार रुपए। तो वही चीज यहां पर हो रही है कि अमृत से हमको साठ हजार मिलने हैं, पर अभी वो पचास हजार दे रहा है बाई चेक। फुल सेटलमेंट की बात नहीं की गई है। देखो ये सेटलमेंट वाला वर्ड इसलिए मैंने बोला कि बहुत जरूरी है। पिछले सेवेंथ ट्रांजैक्शन में बोल दिया था कि चालीस हजार का ड्यू पूरा सेटल करने के लिए अड़तीस हजार रुपये दिया, तो हमको मानना पड़ा कि दो हजार रुपये डिस्काउंट दे दिए। लेकिन यहाँ पर सेटलमेंट वगैरह की कोई बात नहीं की है, यहाँ पर सिर्फ बोल दिया कि साठ हजार के ड्यूज के अगेंस्ट में पचास हजार दिया है, ठीक है, तो दस हजार अभी भी लेने हैं, वो बाद में मिलेंगे, वो दस हजार का हम कोई डिस्काउंट नहीं दे रहे हैं लेकिन यहाँ पर, ओके, तो इसकी एंट्री चलो कर लेते हैं। बस यही चीज बताने के लिए मैं ट्रांजैक्शन लिया था।
अब डिस्काउंट की एंट्री कर देते हैं, अगले पेज में भी फॉर्मेट बना हुआ है मेरा, ठीक है। घर पे थोड़ी सी मेहनत करता हूँ ताकि क्लास के समय प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ पर देखो आ, कितना पैसा मिला हमको, पैसा मिला पचास हज़ार मिला, ठीक है। तो यहाँ पर चेक से मिला, इसलिए हम बैंक अकाउंट को करेंगे डेबिट, कितने से, पचास हज़ार से। और कौन सा अकाउंट का क्या नाम था, अमृत, तो to Amrit account, to Amrit account करेंगे हम पचास हज़ार। अब बोलो, कुछ लोग बोलेंगे कि सर साठ हज़ार का हिसाब था तो साठ हज़ार क्रेडिट क्यों नहीं किया। देखो साठ हज़ार का हिसाब है अभी भी उसका बुक्स में, ठीक है, यानी कि अमृत अभी भी हमारे अकाउंट में एक एसेट है जिसकी डेबिट बैलेंस है साठ हज़ार की, वो साठ हज़ार का डेबिट बैलेंस है। अब उससे पैसे मिले हैं हमको पचास हज़ार और लेने हैं बाद में और दस हज़ार, तो अभी भी हमको उसकी डेबिट बैलेंस दस हज़ार तो मेंटेन करनी पड़ेगी ना। एसेट तो अभी भी दस हज़ार का वो है क्योंकि फ्यूचर में दस हज़ार देगा, तो इसीलिए सिर्फ पचास हज़ार ही क्रेडिट करेंगे, ठीक है। यहाँ पर फुल सेटलमेंट वगैरह कुछ नहीं लिखा है, अगर लिख देता यहाँ पर कि रिसीव्ड फ्रॉम अमृत पचास हज़ार by cheque on full settlement against dues of rupees साठ हज़ार, तो हम मान लेते कि साठ हज़ार की ड्यूज को फुल्ली सेटल कर रहे हैं और पचास हज़ार रुपये उससे ले रहे हैं, यानी कि दस हज़ार रुपये उसको डिस्काउंट देना पड़ रहा है। लेकिन इतना कोई डिस्काउंट नहीं देता है, साठ हज़ार पे दस हज़ार कोई डिस्काउंट दे देगा क्या, तो उतना डिस्काउंट कोई नहीं देता है। इसलिए यहाँ पर हमको साठ हज़ार के अगेंस्ट में पचास हज़ार ही मिला है और दस हज़ार जो है वो बाद में लेंगे, ठीक है, हो गई ये बात। अब आगे बढ़ते हैं। ये वाला देखो, ये इंसॉल्वेंसी वाला है, आ, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ये वाला नौ number point. Shyam became insolvent. Insolvent का मतलब आपको पता है, इंसॉल्वेंट वर्ड का मतलब होता है कि जो बिल्कुल देवलिया हो जाता है, ठीक है, जिसकी लिक्विडिटी खत्म, जिसके पास पैसे वगैरह कुछ है नहीं, अब नीलामी हो गई उसकी। तो इंसॉल्वेंट अगर जब कोई बंदा हो जाता है ना, तो उसको इंसॉल्वेंट कौन डिक्लेयर करता है बोलो, उसको इंसॉल्वेंट डिक्लेयर करता है कोर्ट, ठीक है। अब क्या होता है कि मान लो कि एक बंदा है श्याम, अब बहुत सारे लोगों को उससे बहुत सारे रुपए लेने हैं, ठीक है, लेकिन श्याम ने हाथ खड़े कर दिए कि मेरे पास तो भैया पैसे नहीं है, तो सारे लोग क्या करते हैं फिर कोर्ट में जाते हैं और कोर्ट में बोलते हैं कि देखिए साहब, ये श्याम जो है ना, इसने हमसे काफ़ी उधारी ली है, हमसे माल खरीदा है, अब क्या कर रहे हैं कि ये पैसे देने से मना कर रहे हैं, कह रहे हैं कि मेरे पास कुछ नहीं है। तो कोर्ट क्या करेगा, फिर एक आदमी को अपॉइंट करेगा, उसको बोलता है रिसीवर, ओके, एक आदमी को अपॉइंट करेगा, उसको बोलता है रिसीवर, और वो आदमी जाके उसका सारा प्रॉपर्टी, घर, दुकान, उसका जो भी लोटा कंबल है सब नीलाम करवाएगा और वहाँ से जो भी पैसे मिलेंगे ना उसके क्रेडिटर्स में बांट देगा। क्या करेगा, श्याम के जितने भी एसेट्स हैं उसको रिसीवर क्या करवाता है, नीलाम करवा देता है, बोली लगवाता है, ठीक है।
और वहां से जो भी पैसे मिलेंगे उस पैसे को क्रेडिटर्स में बांट देता है। तो श्याम हमारा एक डेटर था, मतलब हम श्याम के क्रेडिटर थे। श्याम का इंसॉल्वेंसी हो गया, यानी कि वो जो है वो भिखारी हो गया मान लो एकदम एक तरह से, उसके पास कुछ नहीं बचा। तो कोर्ट ने क्या किया, एक ऑफिशियल रिसीवर अपॉइंट किया और नीलामी विलामी करा के पता चला कि उसका जो एक लाख का ड्यूज है मान लो, उस पर वो सिर्फ 75% ही दिया जा रहा है। देखो यहाँ पर क्या लिखा है, a first and final compensation of 75 paise in a rupee. देखो 75 paise in a rupee was received from his official receiver. इसका मतलब क्या है, फर्स्ट एंड फाइनल मतलब एक ही बार में कंपेंसेशन मिली। कभी कभी क्या होता है कि ऐसे नीलामी एक बार होती है तो थोड़ा सा पैसा मिलता है, फिर थोड़ी सी और एसेट्स की नीलामी होती है फिर थोड़ा सा पैसा मिलता है, तो फर्स्ट कंपेंसेशन सेकंड कंपेंसेशन ऐसा मिलता रहता है। लेकिन यहाँ पर लिख दिया फर्स्ट एंड फाइनल, यानी कि एक ही बार में जो मिलना था वो मिल गया। तो कितना मिला, एक रुपए के बदले पचहत्तर पैसे मिला। सेवेंटी फाइव पैसा इन अ रुपी मतलब एक रुपए के बदले पचहत्तर पैसा मिला, यानी कि सेवेंटी फाइव परसेंट मिला। अब हमको श्याम से मिलना था दस हजार रुपये। देखो लिखा है he owed us rupees ten thousand. Shyam को हमको देने थे दस हजार, हमको श्याम से मिलने थे दस हजार, और एक रुपए के बदले पचहत्तर पैसे ही मिले। तो दस हजार के बदले कितने मिले बोलो, दस हजार के बदले कितने मिले, सात हजार पाँच सौ। ओके, ये साढ़े सात हजार आपको बताया हुआ नहीं है, आपको यहां से निकालना पड़ेगा, इस टर्म से आपको निकालना पड़ेगा। ओके, तो एंट्री क्या करेंगे हम, देखो अब ये एंट्री भी ध्यान से देखना क्योंकि एंट्री इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले कितने पैसे मिले वो लिख लेते हैं, कैश में ही लिख लेते हैं, कैश अकाउंट डेबिट, मिले कितने, साढ़े सात हज़ार। ठीक है, इसमें कोई डाउट तो है नहीं, बैंक अकाउंट को भी आप डेबिट कर सकते हो, जो भी आप मान लो, ठीक है, बैंक अकाउंट को भी डेबिट कर सकते हो। अब यहाँ पर देखो श्याम जो है, मैं यहाँ पर एक लाइन छोड़ रहा हूँ बीच में, ठीक है, यहाँ मैं क्रेडिट वाला पहले एक बार लिख रहा हूँ। हमको किससे मिलने थे, श्याम से, तो श्याम अकाउंट को क्रेडिट करेंगे क्योंकि श्याम हमारा एक डेटर था, एसेट था। अब वो नहीं रहा क्योंकि उससे पैसे हमने ले लिए, तो जो ये है इसको क्रेडिट करना पड़ेगा। तो कितने से क्रेडिट करेंगे बताओ। श्याम जो है, देखो सुनो मेरी बात ध्यान से, श्याम जो है उसे हमको दस हज़ार लेने थे, ठीक है, अब हमको उससे साढ़े सात हज़ार रुपये मिल रहे हैं, तो क्या हम यहाँ पर साढ़े सात हज़ार क्रेडिट कर दें क्या? बोलो तो साढ़े सात हज़ार क्रेडिट करना यहाँ पर ठीक रहेगा कि गलत होगा? देखो एक्चुअली साढ़े सात हज़ार यहाँ पर क्रेडिट करना जो है ना वो हो जाएगा गलत। क्यों? क्योंकि श्याम हमारे बुक्स में ऑलरेडी डेबिट है दस हज़ार का, और अगर हम साढ़े सात हज़ार यहाँ पर क्रेडिट करें तो पच्चीस सौ का डेबिट ऑलरेडी हमारे अकाउंट्स में उसका बच जाएगा। तो क्या ये पच्चीस सौ रुपये हमको फ्यूचर में श्याम से मिलेंगे क्या? आप बिल्कुल डिस्काउंट की तरह ही सोचो ना, दस हज़ार रुपये श्याम से आपको मिलने थे लेकिन उसके जगह साढ़े सात हज़ार ही मिले, तो हिसाब तो श्याम का पूरा दस हज़ार का ही खत्म होना होगा ना। वो जो पच्चीस सौ रुपये बाकी रह गए वो तो मिलने की अब कोई आशा है नहीं। तो श्याम का जब आप हिसाब खत्म करोगे तो दस हज़ार रुपये का पूरा ही खत्म करोगे।
तो एक बार के लिए मैं यहाँ पर दस हज़ार लिख देता हूँ। ओके, यहाँ पर लिख देते हैं दस हज़ार। अब बीच में और एक चीज़ जो हम डिस्काउंट जब देते थे तो हम यहाँ पर डिस्काउंट अलाउड लिखते थे, ठीक है। इस इस जगह पर जो हम डेबिट करते थे वो डिस्काउंट अलाउड लिख के पच्चीस सौ रुपये, यहाँ पर एक पच्चीस सौ का अमाउंट होगा, पच्चीस सौ रुपये डेबिट कर देते थे। लेकिन इस केस में क्या हमने शाम को अपनी मर्जी से डिस्काउंट दिया है क्या बताओ? क्या हमने शाम को अपनी मर्जी से डिस्काउंट दिया? नहीं। तो क्या हुआ, ये जो ढाई हज़ार रुपये हमारा क्या हुआ, ये हमारा एक हो गया लॉस। क्या हो गया? लॉस। लॉस हो गया मतलब पैसे हमको मिलने थे लेकिन अब नहीं मिलेंगे, ये हो गया लॉस। डिस्काउंट जो होता है वो हमारा लॉस क्यों नहीं होता? क्योंकि वो हम जानबूझ के अपनी मर्जी से देते हैं डिस्काउंट, ठीक है। अगर हम ना चाहें डिस्काउंट देना तो हम नहीं भी दे सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आप चाहो भी तो पच्चीस सौ रुपये ये आपका रियलाइज नहीं होगा क्योंकि श्याम जो है वो इंसॉल्वेंट हो चुका है। तो ये जो पच्चीस सौ हमारे डूब गए, इसको हम बोलेंगे कि पैसे डूब गए। तो जब पैसे कस्टमर से आने होते हैं और वो डूब जाते हैं ना, उसका इंग्लिश में एक टर्म होता है, उसको बोलते हैं बैड डेट्स। क्या बोलते हैं? बैड डेट्स। ओके, तो यहाँ पर हम बैड डेट्स को डेबिट करेंगे। तो बैड डेट्स हमारा क्या है पता है? ये बैड डेट्स जो हमारा है ना, ये एक लॉस है, और सारे लॉसेस को जब भी लॉसेस होती है बिजनेस में तो उसको डेबिट किया जाता है। ये आप ट्रेडिशनल अप्रोच में भी नॉमिनल अकाउंट में देख लोगे, all expenses and losses are debited, और मॉडर्न अप्रोच में भी जो है एक्सपेंसेस और लॉसेस जब बढ़ते हैं तो उनको डेबिट किया जाता है। तो यहाँ पर हमारी एक लॉस हो रही है, मतलब लॉस बढ़ रही है, तो इसको हम करेंगे डेबिट। ओके, तो ये चीज़ आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गई है। बैड डेट्स, देखो डेट्स मतलब होता है उधारी, जो पैसे हमको मिलने हैं, ठीक है। डेट्स मतलब जो पैसे हमको मिलने हैं, और बैड मतलब ये अब खराब हो गए, अब इससे पैसे नहीं मिलेंगे, तो बैड डेट्स में हम रिकॉर्ड कर लेंगे। ये हमारा एक लॉस हमने बुक कर लिया, ठीक है। तो ये होगी एंट्री। अब आगे बढ़ते हैं। रेंट ड्यू टू लैंडलॉर्ड तीन हज़ार रुपये, रेंट ड्यू टू लैंडलॉर्ड तीन हज़ार रुपये, इसकी क्या एंट्री करेंगे? आप बोलोगे सर ये तो बहुत ईजी एंट्री है, फिर भी बता दो। देखो तीन हज़ार रुपये का रेंट ड्यू हो गया है, यानी कि रेंट का खर्चा जो है हमारा एक्रूअल कॉन्सेप्ट के हिसाब से रेंट का खर्चा हमारा लग चुका, ठीक है, ड्यू हो गया, लेकिन अभी तक पे नहीं किया है। ड्यू मतलब अभी तक नॉट पेड, कैश जो है वो आउटफ्लो नहीं हुआ, तो एक्सपेंस है हमारा रेंट। दसवें पॉइंट पे आ जाते हैं, रेंट हमारा एक्सपेंस है, तो रेंट अकाउंट को तो हम डेबिट कर देंगे तीन हज़ार रुपये से, क्योंकि एक्सपेंस जब भी बढ़ती है तो उसको डेबिट किया जाता है। अब क्रेडिट किसको करें, कोई तो अकाउंट क्रेडिट करना पड़ेगा ना तीन हज़ार रुपये से। तो यहाँ पर, यहाँ पर अकाउंट का नाम हम क्या लिखें बताओ? कैश तो पे किया नहीं है, चेक से पेमेंट की नहीं है, रेंट जो है वो ड्यू है, तो इस यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे रेंट आउटस्टैंडिंग या आउटस्टैंडिंग रेंट अकाउंट। अब इसका एक्सप्लेनेशन मैं आपको ट्रेडिशनल मेथड और मॉडर्न अप्रोच दोनों से करूंगा। देखो, पहले मॉडर्न अप्रोच से जो इजी है उसको सुनते हैं। मॉडर्न अप्रोच के हिसाब से कोई भी लायबिलिटी अगर हमारी बढ़ती है तो उसको हम क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं। रेंट आपका ड्यू हो चुका है तीन हज़ार रुपये का, रेंट आपका क्या हो चुका है, ड्यू तीन हज़ार रुपये का, और आपने अभी तक पे नहीं किया है, तो क्या आपके सिर पे एक उधारी नहीं आ गई रेंट के लिए? रेंट आपका ड्यू हो चुका है तीन हज़ार रुपये का, लेकिन अभी तक आपने रेंट पे नहीं किया, तो हमारे सिर पे क्या आ गई, एक उधारी आ गई रेंट के लिए। तो ये जो आउटस्टैंडिंग रेंट हमने लिखा है ये हमारी एक लायबिलिटी है। ओके, तो लायबिलिटी जब बढ़ती है तो उसको क्या करते हैं, क्रेडिट। तो इसीलिए हमने आउटस्टैंडिंग रेंट को यहाँ पर क्रेडिट किया है। अब आप कह सकते हो कि सर ये पैसे जो हमको देने हैं वो तो लैंडलॉर्ड को देने हैं। ओके, तो लैंडलॉर्ड का ही एक अकाउंट खोल लेते हैं लैंडलॉर्ड के नाम से। देखो लैंडलॉर्ड हमारा कोई डेटर या क्रेडिटर नहीं है, तो उसका जो है नाम जानना, बिजनेस में रिकॉर्ड करना उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि उसके साथ हम बिजनेस नहीं कर रहे, वो सिर्फ हमारे से रेंट लेता है। ठीक है, ओके, ये तो हो गया मॉडर्न अप्रोच से। अब अगर हम ट्रेडिशनल अप्रोच की बात करें तो मैंने आपको बताया था कि आउटस्टैंडिंग रेंट अकाउंट जो है ना, ये पर्सनल अकाउंट की कैटेगरी में आता है। कोई भी एक्सपेंस आउटस्टैंडिंग जब होता है तो पर्सनल अकाउंट की कैटेगरी में आता है, जिसमें रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट एक सब हेडिंग था, पर्सनल अकाउंट के अंदर था रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट, तो आउटस्टैंडिंग रेंट उसमें आ जाएगा। रेंट जो यहाँ पर आ, हमने एक्सपेंडिचर जो इनकर किया, ये पैसा कहाँ से आया? ये पैसा अभी तो किसी ने दिया नहीं है, तो ओनर ने जो है, देखो ध्यान से समझना, ये बिल्डिंग का बिल्डिंग है और बिल्डिंग का जो ओनर है, बिल्डिंग के ओनर ने हमसे अभी पैसा नहीं लिया, मतलब एक तरह से आप बोल सकते हो कि रेंट का एक्सपेंडिचर बिल्डिंग के ओनर ने बियर कर लिया। बिल्डिंग के ओनर ने हमसे अभी पैसा नहीं लिया, मतलब एक तरह से बिल्डिंग के ओनर ने ही अपने आ, हिसाब से वो पैसा जो है बियर कर लिया, अपने ऊपर ही जो है वो पैसा बियर कर लिया। समझ में आ रही है बात? आ, कैसे समझाऊं आपको ये चीज़? तो मैंने आपसे क्या कहा कि यहाँ पर जो आउटस्टैंडिंग रेंट अकाउंट हमने लिखा है, ये एक तरह से आप बोल सकते हो कि रेंट का खर्चा तो हमने किया, लेकिन ये जो तीन हज़ार रुपये जो है ना, ये हमने तो अपने पॉकेट से दिया नहीं, तो ये रेंट का खर्चा हुआ कैसे हमारा? ये बिल्डिंग का ओनर जो हमसे अभी पैसे नहीं ले रहा है, तो एक तरह से मान लो कि वो खुद से सोर्स ऑफ फंड प्रोवाइड कर रहा है। इसका एग्जाम्पल समझाने के लिए सुनने में थोड़ा कंफ्यूजिंग लगेगा, लेकिन मैं समझाता हूँ। मान लो ये वो बिल्डिंग है जिसमें आप बिजनेस करते हो, ठीक है, शॉप है आपकी। अब इसका रेंट कितना है? इसका रेंट है तीन हज़ार रुपये, ठीक है, थोड़ी सी पेन मोटी कर लेते हैं। तो इसका रेंट है तीन हज़ार रुपये। अब ये तीन हज़ार रुपये आपको आपकी ड्यू हो गई, आ, आज मान लो इकतीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस की डेट है, मान लो इस दिन आपकी ये रेंट जो है ये हो गई ड्यू, ठीक है, लेकिन आपने अभी तक ये रेंट पे नहीं किया है, तो ओनर जो है, लैंडलॉर्ड बोलते हैं इसको, लैंडलॉर्ड, लैंडलॉर्ड जो है उसने बोला कि ठीक है चलो रेंट ड्यू हो गई अभी मत दो। तो इन केस अगर लैंडलॉर्ड आपको, इन केस अगर लैंडलॉर्ड आपको बोलता कि नहीं आज ड्यू हुई है, आज ड्यू हुई है, आपको आज ही पेमेंट देना पड़ेगा, तो आपको कहीं से ये पैसे अरेंज करने होते और लैंडलॉर्ड को पे करना होता, होता कि नहीं, ठीक है। लेकिन लैंडलॉर्ड ने आपको क्या बोला कि ठीक है चलो अभी नहीं तो बाद में दे देना है, रेंट ड्यू तो हो गई है पर अभी मत दो, बाद में दे देना। तो एक तरह से आप अगर सोचो तो क्या लैंडलॉर्ड आपके लिए फंड्स के अरेंजमेंट नहीं कर दे रहा है आपको टाइम अलाउ करके? जितने देर का टाइम लैंडलॉर्ड आपको अलाउ कर रहा है ड्यू डेट से एक्चुअल पेमेंट के लिए, मान लो कि ये जो ड्यू डेट थी इकतीस, लैंडलॉर्ड ने आपने बोला कि ठीक है चलो अट्ठाईस फरवरी तक आप पेमेंट कर देना, तो ये जो एक महीने का टाइम जो आपको लैंडलॉर्ड ने दिया, क्या आप नहीं बोल सकते हो कि इतने समय के लिए लैंडलॉर्ड ने खुद अपने पॉकेट से, जेब से पैसा लगा दिया? एक तरह से सोचो तो वैसा ही होगा। अगर लैंडलॉर्ड आपको उधारी नहीं देता रेंट में, यहाँ पर मैं उधारी माल खरीदने की बात नहीं कर रहा हूँ, लैंडलॉर्ड आपको अगर रेंट में उधारी नहीं देता तो किसी और सोर्स से आपको पैसे लाने पड़ते, क्योंकि आपके पास पैसे होते तब तो आप रेंट पे कर ही देते। आपके पास कैश की शॉर्टेज है तो किसी दूसरे सोर्स से, किसी थर्ड पर्सन से आपको एक लोन लेना पड़ता, मान लो लोन लेना पड़ता, और ये लोन के पैसे से आप क्या करते, ये रेंट पे कर देते, ठीक है ना। रुको ये ज़्यादा लंबा लाइन हो गया। इस लोन के पैसे से आप ये रेंट पे करते, है कि नहीं। तो यहाँ पर आप लोन नहीं ले रहे हो, लैंडलॉर्ड आपको उधारी दे दे रहा है, तो एक तरह से आप अगर सोचो टेक्निकली तो लैंडलॉर्ड ही आपको लोन दे दे रहा है एक महीने के लिए इतने पैसे, कितने पैसे, तीन हज़ार रुपये। आपको तीन हज़ार रुपये एक महीने बाद देने की जो छूट दे रहा है, तो यहाँ पर लैंडलॉर्ड को आप बोल सकते हो गिवर, ठीक है। ये जो रेंट अभी हमारा ड्यू हुआ, हम जर्नल एंट्री कितने तारीख को करेंगे, हम जर्नल एंट्री तो यहाँ पर आ, कर लेंगे इकतीस जनवरी के डेट में ही, इकतीस जनवरी के डेट में ही हमारा रेंट ड्यू हो जा रहा है, तो हम जर्नल एंट्री उसी दिन कर लेंगे। लेकिन पेमेंट जो है हम कैश से नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पर गिवर कौन है, रेंट का गिवर है हमारा, पर्सनल अकाउंट के हिसाब से अगर सोचेंगे गिवर है हमारा वही लैंडलॉर्ड, क्योंकि उसी ने क्या किया है, हमारा जो है आ, पैसा जो है दे दिया है हमारे बिहाफ में। मान लो कि उसने हमको उधारी दिया, मतलब एक तरह से उसी ने अभी पैसा दे दिया है, उसको पैसा हमको बाद में दे देना है, ठीक है। तो ट्रेडिशनल अप्रोच से सोचना थोड़ा कठिन है, लेकिन अगर आप अंदर का लॉजिक में एकदम डीप डाइव करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। वैसे आपको कंफ्यूज नहीं होना, मैंने बोला कि ट्रेडिशनल अप्रोच से हमको सोचना नहीं है, फिर भी जो लोग होते हैं ना, बहुत लोग जिन लोगों के दिमाग में खुजली होती रहती है कि सर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस अकाउंट जो है, बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कि सर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस अकाउंट जो है ये रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट कैसे हो जाता है। और बचपन में मेरा भी ये क्वेश्चन था कि ये पर्सनल अकाउंट कैसे बन जा रहा है, खास करके रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल। तो यहाँ पर जो हम आउटस्टैंडिंग रेंट लिख रहे हैं, ट्रेडिशनल हिसाब से ये गिवर है, और ये किसको रिप्रेजेंट करता है, ओनर ऑफ, या आप ओनर नहीं, ओनर लिखने से गलत हो जाएगा, आप लैंडलॉर्ड कह लो, लैंडलॉर्ड को रिप्रेजेंट करता है जिसको हमको रेंट देना है। तो उसने एक तरह से हमारा रेंट जो है पे कर दिया हमको उधारी देके। तो यहाँ पर उस और मॉडर्न अप्रोच के हिसाब से तो सिंपल है, आउटस्टैंडिंग रेंट क्या है हमारा, रेंट हमारी ड्यू हो गई है, आउटस्टैंडिंग है, यानी कि एक लायबिलिटी क्रिएट हो गई है और लायबिलिटी बढ़ रही है तो क्रेडिट कर देंगे, सिंपल। इसलिए मैंने आपको बोला कि ट्रेडिशनल अप्रोच के पचड़े में पड़ना ही नहीं है, अपने को र-, जो है मॉडर्न अप्रोच के हिसाब से हमेशा सोचना है, तो कहीं हम जाके अटकेंगे नहीं, ठीक है। क्योंकि मेरी थिंकिंग की जो कैपेसिटी है उतनी आपकी अभी डेवलप तो हुई नहीं है, आप लोग अभी छोटे हो, बच्चे हो, जैसे जैसे आप अकाउंट्स पढ़ोगे एक दिन सीए बन जाओगे तो फिर आपको ट्रेडिशनल अप्रोच मॉडर्न अप्रोच जो है सब कुछ मक्खन लगने लगेगा। लेकिन अभी के लिए आप अगर मॉडर्न अप्रोच से सोचोगे तो आपको ईजी रहेगा, ठीक है। तो काफ़ी टाइम वेस्ट कर दिया हमने इस एंट्री के ऊपर। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। रेंट तक हमने कर लिया था, रेंट तक हो गया हमारा। और यहाँ पर देखो इसके बाद क्या है, एक इलेवेंथ पॉइंट है, purchase goods costing rupees sixty thousand from Akash, paid fifty percent immediately availing three percent discount. देखो क्या लिखा है यहाँ पर, गुड्स परचेज किए हैं साठ हज़ार रुपए के, किससे, आकाश से, ठीक है, और पचास परसेंट जो है वो इमीडिएटली पे कर दिया, पचास परसेंट इमीडिएटली पे कर दिया, और ये जो इमीडिएट पेमेंट है इसके लिए हमको थ्री परसेंट डिस्काउंट मिली है। समझ में आई बात? तो साठ हज़ार के गुड्स में पचास परसेंट इमीडिएटली पे कर दिया, मतलब तीस हज़ार की पेमेंट की होगी। अब तीस हज़ार के पेमेंट्स में से हमको तीन परसेंट डिस्काउंट मिल गया, तो एक्चुअली पेमेंट कितना किया हमने, मैं कैलकुलेटर में कर लेता हूँ, तीस हज़ार माइनस थ्री परसेंट, तो हमने twenty nine thousand one hundred का पेमेंट किया है। ओके, आशा करता हूँ कि समझ में आ गया होगा। तो ट्वेंटी नाइन थाउजेंड पेमेंट कर दिया है, ट्वेंटी नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड, और बाकी तीस हज़ार का हिसाब जो है उसको बाद में पेमेंट करेंगे। तो जर्नल एंट्री एक बार बनाते हैं, आ, यहाँ पर आ जाते हैं हम इलेवेंथ एंट्री में। सबसे पहले हमने क्या किया है, परचेज किया है। ओके, तो परचेज हमने कितने का किया है, साठ हज़ार का, from Akash and company, and paid fifty percent immediately. तो परचेज जो किया है उसको डेबिट करेंगे, परचेज अकाउंट को कर देंगे डेबिट। ओके, और इस डेबिट को हम, हम्म, साठ हज़ार का लिख लेते हैं। अब यहाँ पर हमने परचेज तो कर लिया, एक्सपेंस हो गया साठ हज़ार का, डेबिट कर दिया। अब पेमेंट की बात करते हैं, कैश में हमने पेमेंट किया है तो कैश हमारी कम हो रही है, एसेट कम हो रही है तो क्रेडिट होगा। क्या, टू कैश अकाउंट, रुको एक सेकंड, कितने का पेमेंट किया, उनतीस हज़ार एक सौ, मैंने ऑलरेडी यहाँ पर कैलकुलेट कर लिया है, ट्वेंटी नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड देख लो यहाँ पर, ठीक है। तो twenty nine thousand one hundred का हमने पेमेंट किया है।
और हमको एक डिस्काउंट रिसीव हुआ है कितने का, तीस हज़ार का पेमेंट करना था, फिफ्टी परसेंट जो इमीडिएटली पेमेंट करना था हमको तीस हज़ार का, उसमें से हमने twenty nine thousand one hundred payment किया, मतलब हमारा डिस्काउंट है नाइन हंड्रेड रुपीज़ का। ओके, नौ सौ रुपये का हमारा डिस्काउंट है। तो यहाँ पर टू डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट कितने का, नाइन हंड्रेड का। ठीक है, डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट नाइन हंड्रेड का। अब ये जो डिस्काउंट रिसीव्ड है ये हमारा इनकम है, इनकम है तो इनकम आ रही है तो क्रेडिट करना पड़ेगा क्योंकि डिस्काउंट हमने कमा लिया। और बैलेंस जो अमाउंट है तीस हज़ार की, यहाँ पर उनतीस हज़ार एक सौ और नौ सौ, ये दोनों मिला के तीस हज़ार होते हैं। बैलेंस हमारा कितना बचा, तीस हज़ार का। तो ये तीस हज़ार क्या होगा, ये तीस हज़ार तो फ्यूचर में हमको उसको देने हैं ना। कौन है, किससे खरीदा, आकाश एंड कंपनी से खरीदा। देखो ये आकाश एंड कंपनी को तो तीस हज़ार फ्यूचर में देने हैं क्योंकि फिफ्टी परसेंट ही अभी पेमेंट किया है, फिफ्टी परसेंट तो बाद में करना है, परचेज तो साठ हज़ार का है तो तीस हज़ार बाद में देना है। तो आकाश के प्रति हमारी एक लाइबिलिटी क्रिएट हो गई, लाइबिलिटी क्रिएट हो रही है तो क्रेडिट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर लिखते हैं आकाश एंड कंपनी अकाउंट और ये तीस हज़ार। अब इस जर्नल एंट्री को रिकॉर्ड करने का ना एक और तरीका है, एक ऑल्टरनेटिव मेथड भी है जिससे आप इस जर्नल एंट्री को रिकॉर्ड करते हैं। पहले मैं एंट्री लिख लेता हूँ फिर आपको समझाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप परचेज अकाउंट को डेबिट करो डायरेक्टली fifty nine thousand one hundred से, टू कैश अकाउंट आप करो यहाँ पर twenty nine thousand one hundred और to Akash and company account आप करो यहाँ पर तीस हज़ार। अब आप बोलोगे सर आपने ऐसा क्यों किया, आपने डिस्काउंट की एंट्री जो है उसको गायब क्यों कर दी। देखो ऐसा हम इसलिए कर सकते हैं, वैसे मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा, आप जो है ना ये पहले वाला जो मैंने लिखा है यही करोगे तो चल जाएगा, बिल्कुल सही है और ये भी बिल्कुल सही है। अब देखो मैंने आपको बताया था कि ट्रेड डिस्काउंट की एंट्री हम क्यों नहीं करते हैं। ट्रेड डिस्काउंट की एंट्री हम इसलिए नहीं करते हैं ना क्योंकि ट्रेड डिस्काउंट जो है वो हमको परचेज करते वक्त ही पता चल जाता है कि हमको इतना परचेज में छूट मिल रहा है। तो मान लो कि सौ रुपये का मैं मैं ये कैलकुलेटर बाज़ार में ख़रीदने गया और मुझे बताया गया कि इसका दाम दो सौ रुपये है और मैंने उस आ, क्या कहते हैं बेचने वाले से बार्गेन किया, सेलर से बार्गेन किया और एक सौ पचास का ख़रीद के लाया। तो खरीदते वक्त ही तो मुझे डिस्काउंट जो पचास रुपये उसके बारे में पता चल गया, तो मैं डायरेक्ट एक सौ पचास रुपये पे एंट्री करूँगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर जो ट्रांजैक्शन बताई गई है, purchase goods costing rupees sixty thousand from Akash and company and paid immediately, paid fifty percent immediately लिखा है, यानी कि परचेज करते वक्त ही पचास परसेंट इमीडिएटली पे कर दिया और उसके लिए तीन परसेंट डिस्काउंट मिल गया। तो परचेज करते वक्त ही हमको पता चल गया कि हमने अभी उसको उनतीस हज़ार एक सौ पे करना है और बाद में तीस हज़ार पे करना है, तो टोटल परचेज के लिए हमको फिफ्टी नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड पे करना है। परचेज करते वक्त ही पता चल गया था।
तो क्योंकि परचेज करते वक्त ही हमको पता चल गया था तो हम उसको डिस्काउंट को नहीं लिख के नेट प्राइस पे भी परचेज रिकॉर्ड कर सकते हैं, जो कि मैंने यहाँ पर किया है। देखो मैंने यहाँ पर नेट प्राइस पे परचेज रिकॉर्ड कर लिया, नौ सौ रुपये का डिस्काउंट जो है साठ हज़ार से मैंने माइनस कर दिया और फिफ्टी नाइन वन हंड्रेड पे परचेज रिकॉर्ड कर लिया, क्योंकि परचेज करते वक्त ही हमको डिस्काउंट पता चल गया था। इमीडिएटली हमने पेमेंट की थी और थ्री परसेंट की डिस्काउंट ले ली थी तीस हज़ार पर, और हमने कैश उसको उनतीस एक सौ पे कर दिया और फ्यूचर में कितना पे करना है तीस हज़ार, तो तीस हज़ार की लाइबिलिटी जो है बुक कर ली, तो हमारा डेबिट क्रेडिट जो है मैच हो गया। ठीक है, तो आप बोलोगे कि सर अगर ऐसा करेंगे तो गलत नहीं हो जाएगा, या ऐसा करेंगे तो गलत नहीं हो जाएगा, दोनों में तो सर इसमें तो डिस्काउंट रिसीव्ड जो है वो रिकॉर्ड ही नहीं कर रहे हैं। तो देखो डिस्काउंट रिसीव्ड रिकॉर्ड नहीं कर रहे हैं, ये बात आपकी सही है। अब आप देखो एक चीज़ समझो, अकाउंट से ना हमको क्या निकालना है पता है, प्रॉफिट या लॉस। ओके, अब गवर्नमेंट को भी उसी से मतलब है क्योंकि प्रॉफिट के ऊपर ही हम लोग टैक्स देते हैं। अब ये जो परचेज हमने साठ हज़ार का किया है ये हमारी हो गई थी एक्सपेंस, और यहाँ पर नौ सौ रुपये का हमने बुक कर लिया इनकम, क्योंकि डिस्काउंट रिसीव्ड हमारी इनकम है। तो आप अगर देखो एक्सपेंस और इनकम का नेट देखो तो साठ हज़ार का एक्सपेंस और नौ सौ का इनकम आपने इस ट्रांजैक्शन में रिकॉर्ड किया, यानी कि आपने फिफ्टी नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड का नेट जो है, नेट इफेक्ट आपका इनकम एक्सपेंस का नेट इफेक्ट जो है फिफ्टी नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड का आपका एक्सपेंस आ जाएगा, क्योंकि साठ हज़ार के एक्सपेंस में नौ सौ का इनकम भी तो है, तो आप अगर माइनस करोगे तो फिफ्टी नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड का आपका आएगा। तो यहाँ पर भी फिफ्टी नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड का ही हम एक्सपेंस रिकॉर्ड कर रहे हैं। हाँ, बस नाम अलग है, यहाँ पर परचेज में थोड़ा ज़्यादा दिख रहा है, फिर डिस्काउंट रिसीप्ट का, लेकिन जब आप इनकम माइनस एक्सपेंस करके प्रॉफिट निकालोगे तो दोनों केस में आपका सेम आएगा। ठीक है, वैसे मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा, आप ये वाला मत लिखना, आप ये वाला ही रिकॉर्ड करना, क्योंकि वहाँ पर पेड करते समय डिस्काउंट का बात लिखा है ना, इसलिए ये वाला ज़्यादा आपके लिए थोड़ा सा ठीक रहेगा। तो इसको मैं अभी क्या करता हूँ ना, मैंने लिखा तो है ट्रांजैक्शन आपको समझने के लिए, पर ऐसे अभी मैं एक बार काट देता हूँ। क्या करता हूँ, इसको क्रॉस कर देता हूँ। ठीक है, वैसे ये सही है, ये गलत नहीं है, ठीक है, फिर भी आप इसको करना मत, आप ऐसे ही सीखना, इसमें टिक लगा दे रहा हूँ। ओके, चलो अब आगे बढ़ते हैं, बहुत समय हमने इसमें ले लिया इस एंट्री में। अब यहाँ पर देखो फास्ट फास्ट थोड़ा मूव करेंगे, ठीक है। परचेज गुड्स कॉस्टिंग रुपीज एक lakh against cheque and availed discount of three percent. एक लाख का गुड्स हमने परचेज किया है अगेंस्ट चेक और तीन परसेंट का डिस्काउंट ले लिया। तो परचेज करते समय ही हमको तीन परसेंट डिस्काउंट का फिगर जो है उसके बारे में पता चल गया था। तो हमने कितने में खरीदा, एक लाख से अगर आप तीन परसेंट माइनस कर दोगे तो आपका आ जाएगा नाइन्टी सेवन थाउजेंड, क्योंकि तीन परसेंट एक लाख का होता है तीन हज़ार रुपये, तो तीन हज़ार रुपये डिस्काउंट किया तो नाइन्टी सेवन आ गया। तो हमने परचेज को डायरेक्ट नाइन्टी सेवन परसेंट पे, नाइन्टी सेवन थाउजेंड पे रिकॉर्ड करना है। तो यहाँ पर सिंपल से आ जाते हैं और पूरा परचेज जो हमने कैश में किया है, ओके, कैश में नहीं, सॉरी, बैंक अकाउंट के थ्रू पेमेंट किया। तो यहाँ पर हम लिखेंगे ये एंट्री नंबर कितना था, बारह।
एंट्री नंबर था बारह और यहाँ लिखेंगे परचेज अकाउंट, इसको करेंगे डेबिट नाइन्टी सेवन थाउजेंड से और टू बैंक अकाउंट, क्योंकि पूरा चेक से हमने पेमेंट कर दिया, ये भी नाइन्टी सेवन थाउजेंड। और यहाँ पर जो तीन परसेंट डिस्काउंट हमको मिली है ये ट्रेड डिस्काउंट है, तो इसके लिए कोई एंट्री वगैरह नहीं करनी पड़ेगी, जैसा कि मैंने आपको बता दिया, तो एंट्री हो गई। अब आगे बढ़ते हैं हमारे तेरहवें पॉइंट पे। तेरहवां पॉइंट क्या है, sold goods to Mayank rupees एक लाख, पच्चीस percent payable at the time of sale by cheque and balance after thirty days. तो देखो क्या लिखा है कि गुड्स हमने सेल किए हैं मयंक को, कितने के, एक लाख के, पच्चीस परसेंट कब पेबल होगा, जब सेल हो रही है और मयंक ने हमको चेक से पेमेंट किया, और बाकी जो है तीस दिन बाद। तो एक लाख में से पच्चीस परसेंट यानी कि पच्चीस हज़ार रुपये तो अभी हमको चेक से पेमेंट कर दिया, ठीक है, और तीस दिन बाद हमको कितना पेमेंट करेगा, वो पचहत्तर हज़ार करेगा, बैलेंस अमाउंट। ओके, तो एंट्री क्या रिकॉर्ड करेंगे देख लेते हैं एक बार। यहाँ आ जाते हैं, देखो थर्टींथ में सेल्स हुई है सबसे पहले, तो सेल्स तो क्रेडिट होगी, उसको बाद में लिखते हैं। हमको मिला क्या है, बैंक चेक मिला है, तो बैंक अकाउंट को एक बार डेबिट कर लेते हैं। कितने का चेक मिला है, ट्वेंटी फाइव परसेंट का, ठीक है, ट्वेंटी फाइव परसेंट का, यानी कि पच्चीस हज़ार का हमको चेक मिला है। सेल तो हुई थी एक लाख की, और पचहत्तर हज़ार की हमारी एक क्या आ गई, एसेट आ गई। क्यों? क्योंकि मयंक को जो हमने माल बेचा है, किसको बेचा है, मयंक को, हाँ ये देखो मयंक नाम है, मयंक को जो हमने माल बेचा है ना एक लाख का, तो उसमें से पच्चीस हज़ार का चेक दिया, पचहत्तर हज़ार तो मयंक से फ्यूचर में मिलने हैं, तो मयंक हमारा क्या हो गया, डेटर एक बन गया, एसेट में इंक्रीज हो रहा है, तो मयंक अकाउंट को करना पड़ेगा डेबिट, मयंक अकाउंट को करेंगे हम डेबिट, कितने का, पचहत्तर हज़ार का। ओके, और टू किसको करेंगे, सेल्स अकाउंट को, क्योंकि सेल हो रही है, और कितना होगा वो एक लाख का। हो गया एंट्री, कंपाउंड एंट्री है लेकिन आसान था, ठीक है। अब दो तीन ट्रांजैक्शंस बची हैं, जल्दी जल्दी ख़त्म कर लेते हैं। देखो charge depreciation on machine rupees एक हज़ार। अब डेप्रिसिएशन का कॉन्सेप्ट मैंने आपको पहले नहीं बताया, तो इसीलिए मैंने ये एंट्री यहाँ पर ली है ताकि आपके साथ थोड़ी सी डिस्कस की जा सके। देखो डेप्रिसिएशन क्या होता है, मान लो कि ये एक मशीन है, ठीक है, ये एक मशीन है, मान लो लिख देता हूँ मशीन। अब ये मशीन जब बिजनेस में आप यूज़ करते रहते हो ना, लॉन्ग टर्म के लिए होती है मशीन, काफ़ी साल आप इसको यूज़ करते हो, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल, दस साल, तो जैसे जैसे आप यूज़ करते जाते हो ना, टाइम के साथ इस मशीन की वैल्यू जो है वो कम होती रहती है। ये जो जैसे जैसे मशीन यूज़ होती जाती है टाइम के साथ, इसकी वैल्यू में होती रहती है गिरावट, क्योंकि जब भी देखो आप नई गाड़ी खरीदोगे तो नए नए में तो उसकी वैल्यू रहेगी। अब गाड़ी को जैसे यूज़ करते जाओगे, आप मार्केट में बेचते जाओगे तो उसकी वैल्यू में कुछ गिरावट होगी ना, क्योंकि आपने गाड़ी से कुछ बेनिफिट लिया, आपने गाड़ी को चलाया है, उसमें वेयर एंड टीयर हुआ है।
तो उसके लिए गाड़ी की वैल्यू कुछ कम होती रहेगी। तो अकाउंट्स में भी हम क्या करते हैं, जब मशीन हम खरीदते हैं तो उसको फुल वैल्यू में रिकॉर्ड करते हैं, लेकिन समय के साथ जब हम उसको यूज़ करते रहते हैं तो उसकी वैल्यू में कुछ तो गिरावट होनी चाहिए। तो वो जो वैल्यू में गिरावट है ना, उसको हम एक एक्सपेंस की तरह रिकॉर्ड करते हैं। किस तरह? एक्सपेंस की तरह, क्योंकि हम मानते हैं कि वो जो वैल्यू में गिरावट हुई है, उस गिरा वो गिरावट क्यों हुई है? क्योंकि बिजनेस में हमने उस मशीन को यूज़ किया है, हमने बिजनेस में उस मशीन से बेनिफिट्स लिए हैं। तो एक्सपेंस हम कब करते हैं? जब भी हमको कोई बेनिफिट लेना होता है तो उसके लिए हम पैसा खर्चा करते हैं, एक्सपेंस करते हैं। तो रेंट हम क्यों पे करते हैं? क्योंकि हमको बिल्डिंग यूज़ करने को मिल रहा है। सैलरी हम क्यों पे कर रहे हैं? क्योंकि हमको स्टाफ से सर्विसेज मिल रही है। तो कभी भी कोई एक्सपेंस हम ऐसी नहीं दे देते, ऐसी जो देते हैं ना हम उसको चैरिटी बोलते हैं, एक्सपेंस नहीं बोलते। तो एक्सपेंस जो हम करते हैं उसके बिहाफ में कुछ बेनिफिट। तो मशीन से जो आपको ईयर बाय ईयर जो बेनिफिट्स मिल रही हैं उसके कारण मशीन की वियर एंड टीयर हो रही है, वैल्यू भी गिर रही है। तो और उसके लिए हम जो एक्सपेंस रिकॉर्ड करेंगे इसको बोलते हैं डेप्रिसिएशन। ठीक है, तो यहां पर लिखा है कि मशीन पे एक हज़ार रुपये का डिप्रिसिएशन लगाना है। अब मान लो कि कभी-कभी बोल देता है कि टेन परसेंट डिप्रिसिएशन लगाना है, तो अगर मशीन की कॉस्ट एक लाख है तो आप उस पर सीधा-सीधा टेन परसेंट कैलकुलेट करके डिप्रिसिएशन लगा दो। यहाँ पर सीधे आपका अमाउंट बता दिया है, तो डिप्रिसिएशन जो है वो एक हज़ार रुपये की मशीन पे लगाएंगे। तो इसके कारण क्या होगा, हमारा एक एक्सपेंस होगा, ठीक है, तो एक्सपेंस में होगा इंक्रीज, तो उसको क्या करेंगे, डेबिट। और क्या होगा, हमारा एसेट जो है, हमारा मशीन, उसकी वैल्यू होगी कम, क्योंकि मशीन की डेप्रिसिएशन के कारण, वेयर एंड टीयर के कारण जो वैल्यू है वो कम हो रही है ना, तो मशीन की वैल्यू होगी कम, और एसेट जब कम होती है तो उसको हम क्या करते हैं, क्रेडिट। डेप्रिसिएशन का जो पूरा लॉजिक है ना, एकदम डेप्थ में हम लोग डेप्रिसिएशन चैप्टर में डिस्कस करेंगे। अभी के लिए बस आप इतना ही समझ लेना, इससे ज़्यादा आपको अभी समझाने की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो एंट्री क्या बनेगी बोलो, डेप्रिसिएशन अकाउंट डेबिट, डेप्रिसिएशन एक एक्सपेंस है, आप डेप्रिसिएशन ऑन मशीन लिख सकते हो, लेकिन आप सिर्फ डेप्रिसिएशन भी लिख सकते हो। तो depreciation account debit to credit क्या करेगा, मशीन अकाउंट को। यहाँ लिखते हैं डेप्रिसिएशन अकाउंट को कर देंगे डेबिट, कितने का, एक हज़ार रुपये का, और टू मशीन अकाउंट एक हज़ार रुपये। ठीक है, एंट्री समझ में आ गई। और narration being depreciation charge on machine ऐसा आप लिख सकते हो। तो ये भी हो गया। अब फिफ्टींथ पॉइंट पे आते हैं। फिफ्टींथ पॉइंट क्या है हमारा, sold goods costing rupees forty thousand to Anil for cash at a profit of twenty five percent on cost less ten percent trade discount. देखो कितना लंबा चौड़ा भाषण यहाँ पर दे के रखा है। अब सबसे पहले सोल्ड गुड्स, तो गुड्स सेल हुए हैं, ठीक है, कॉस्टिंग रुपीज फोर्टी थाउजेंड, गुड्स की कॉस्ट कितनी थी, जितने जो गुड्स हमने सेल किया है उसकी कॉस्ट थी चालीस हजार, सेल चालीस हजार पे नहीं किया है, ध्यान रखना, कॉस्ट थी उसकी चालीस हजार। ओके, किसको बेचा है, अनिल को, लेकिन कैश में बेचा है। ठीक है, देखो ध्यान देना, हर वर्ड इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, तो एक बार मैं ना हाईलाइट कर देता हूँ सबको। देखो सोल्ड गुड्स है, कॉस्टिंग रुपीज फोर्टी थाउजेंड है, किसको बेचा है, अनिल को, लेकिन कैश में बेचा है।
प्रॉफिट है 25% ऑन कॉस्ट। देखो ध्यान दो यहाँ पर, प्रॉफिट है 25% ऑन कॉस्ट, तो जो सेलिंग प्राइस हमारी है कितने में सेल किया वो कैसे निकलेगी, ये जो कॉस्ट प्राइस आपको यहाँ पर दिया हुआ है इस पे 25% का आपको प्रॉफिट ऐड करना पड़ेगा। ओके, और साथ में लिखा है कि लेस 10% ट्रेड डिस्काउंट, तो जो सेलिंग प्राइस आएगी ना आपकी उस पर 10% ट्रेड डिस्काउंट भी माइनस करना पड़ेगा। तो देखो कितना कॉम्प्लिकेटेड कर दिया है, थोड़ा सा यहाँ पर करते हैं। आ, देखो चालीस हज़ार का हमारा था कॉस्ट प्राइस, ठीक है, इस पर ऐड करेंगे 25% प्रॉफिट, तो ये क्या बन जाएगा बोलो, चालीस हज़ार का 25% जो होता है ना, 25% प्रॉफिट जो है वो ऑन कॉस्ट लिखा है, 25% प्रॉफिट लिखा है ऑन कॉस्ट। देखो यहाँ पर 25% प्रॉफिट ऑन कॉस्ट यहाँ पर लिखा हुआ है, तो चालीस हज़ार की हमारी, सॉरी मैंने चार हज़ार लिख दिया, चालीस हज़ार की हमारी कॉस्ट है, चालीस हज़ार पे पच्चीस परसेंट होता है हमारा दस हज़ार, ठीक है, तो ये फिगर कितना आ जाएगा दस हज़ार, तो दस हज़ार ऐड करने से हमारा आ जाएगा पचास हज़ार, तो सेलिंग प्राइस हमारा हो गया पचास हज़ार। ओके, अब इस प्राइस पे हमने टेन परसेंट ट्रेड डिस्काउंट दिया है, देखो टेन परसेंट, सॉरी कहाँ गया ये, टेन परसेंट हमने दिया है ट्रेड डिस्काउंट, तो टेन परसेंट ट्रेड डिस्काउंट अब यहाँ से माइनस करना पड़ेगा, तो less ten percent trade discount. अब टेन परसेंट ट्रेड डिस्काउंट जो होगा ना, ये टेन परसेंट किस पे कैलकुलेट होगा पता है, ये जो टेन परसेंट कैलकुलेट करेंगे ये हम लोग करेंगे इस पचास हज़ार पे, क्योंकि सेलिंग प्राइस पे या लिस्ट प्राइस पे ही हमेशा ट्रेड डिस्काउंट कैलकुलेट होता है। तो पचास हज़ार का टेन परसेंट कितना होता है बोलो, पाँच हज़ार, रुको पेन से लिखता हूँ, ये पाँच हज़ार होगा। तो फाइनली सेलिंग प्राइस जिस पे हमने एक्चुअली सेल किया ट्रेड डिस्काउंट देने के बाद वो कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव थाउजेंड। तो इतना ज़्यादा कैलकुलेशन करने के बाद ये फिगर हमारे पास आया है, इसीलिए मैंने ये चीज़ जो है आपके साथ शेयर किया। अब आप यहाँ पर अनिल वनिल नाम देख के कंफ्यूज हो जाएगा, उतना नाम लिखने की ज़रूरत नहीं। देखो सेल जो हुई है वो कैश में हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर अब लिखते हैं journal entry, fifteenth point, cash account debit, कितने का हमारा हुआ था, पैंतालीस हज़ार का सेल हुआ था। ओके, तो forty five thousand to sales account, forty five. Simple, कोई भी इसमें ये नहीं है। देखो एंट्री बिल्कुल सिंपल है, लेकिन एंट्री लिखने का तरीका कितना जटिल है, तो इसलिए ये चीज़ें जो समझानी ज़रूरी थी। अब लास्ट, आज के दिन का लास्ट एंट्री जो है वो ये है, रिसीव्ड कमीशन रुपीज़ पच्चीस हज़ार, half of which is in advance. तो पच्चीस हज़ार का कमीशन हमने रिसीव किया है किसी से, लेकिन आधा जो है एडवांस में रिसीव किया। तो एक्रूअल कॉन्सेप्ट क्या बोलता है कि जब तक इनकम हमारी अक्रू नहीं हो रही है, जब तक हम अर्न नहीं कर रहे हैं, तो क्या उसको हम इनकम ट्रीट करेंगे? क्या बोलो, नहीं ट्रीट करेंगे, क्योंकि इनकम अभी तक अर्न नहीं की है, तो पच्चीस हज़ार में से अभी सिर्फ बारह हज़ार पाँच सौ हमने अर्न किया है और बारह हज़ार पाँच सौ हमने एडवांस में रिसीव किया है, ठीक है। तो इसको अभी तक इनकम कितनी की रिकॉर्ड करेंगे, सिर्फ बारह हज़ार पाँच सौ की, और बारह हज़ार पाँच सौ को जो पैसा हमने किसी और का पैसा एडवांस में रिसीव किया है, अभी तक हमने उसको कमाया नहीं है। तो किसी का पैसा अगर आप एडवांस में रिसीव करते हो, वो पैसा आपका नहीं है, आपके पास है पर आपका नहीं है, तो क्या वो आपके लिए एक लायबिलिटी नहीं होगा? मान लो किसी दोस्त का पैसा आपके पास आके दोस्त ने रख दिया कि मेरे पैसे तू संभाल के रखना, मैं बाद में लूँगा, ठीक है, तो वो पैसे जो आपके पास पड़े हैं, क्या वो आपकी एक लायबिलिटी नहीं है? क्योंकि वो आपका खुद का पैसा नहीं है, वो किसी और का पैसा आपके पास है। तो बारह हज़ार पाँच सौ की हो जाएगी एक लायबिलिटी, और इधर बारह हज़ार पाँच सौ का इनकम बुक करेंगे। तो देखो journal entry सोलह नंबर, इनकम्स जो हैं वो क्या होती हैं, क्रेडिट होती हैं, ठीक है। तो डेबिट क्या होंगी, यहाँ पर जो कैश हमारे पास आया वो डेबिट होगा। देखो तो रिसीव्ड, यहाँ पर बैंक या कैश कुछ लिखा नहीं है, कैसे रिसीव किया, तो आप कुछ भी एज्यूम कर सकते हो। मैं कैश ऑब्लिक बैंक लिख देता हूँ, ठीक है, cash oblique bank account debit. कितना रिसीव किया हमने टोटल पच्चीस हज़ार, तो हमारे पास रोकड़ा आ गया है, तो पच्चीस हज़ार तो डेबिट करना पड़ेगा। टू इनकम कमीशन लिख देते हैं, टू कमीशन, कमीशन की हमारी इनकम है, तो कमीशन जो हमने कमाया है कितने का, अभी तक सिर्फ बारह हज़ार पाँच सौ का ही कमीशन कमाया है, ठीक है, पूरा हमने अभी कमीशन, एक सेकंड रुकना, ये पूरा कमीशन अभी हमने नहीं कमाया, ओके। और जो बाकी बारह हज़ार पाँच सौ होंगे वो क्या होगी, हमारी एक लाइबिलिटी, लाइबिलिटी बढ़ती है तो क्या करते हैं, क्रेडिट। तो commission received in advance, commission received, जैसे आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस बोलते थे वैसे इनकम रिसीव्ड इन एडवांस भी ऐसे ही रिकॉर्ड होगा, commission received in advance account बारह हज़ार पाँच सौ। तो ठीक है, आज के लिए जो हमारी सारी एंट्रीज थी वो कंप्लीट हो गई। वीडियो भी बहुत ज़्यादा लंबा हो गया है, पर आशा करता हूँ कि यहाँ पर जो हमने डिस्कशन की है उससे आपको कुछ ना कुछ ज़रूर सीखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और आपके लिए जो होमवर्क है वो है यहाँ पर, ये मैंने होमवर्क लिख के रखा है। इस पूरे जर्नल को देखो, यहाँ पर तेईस एंट्रीज हैं, इस जर्नल को पूरा आपको देखना है, देख के इसके journal entries बनानी है और इन ट्रांजैक्शन इन ट्रांजैक्शंस को पूरा आपको देखना है, देख के इनकी journal entries बनानी है, journal entries के साथ उसके लेजर पोस्टिंग करनी है और फाइनली ट्रायल बैलेंस बनाना है। तो पूरा प्रोसेस आपको कंप्लीट करना है, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा, लेकिन करना, क्योंकि प्रैक्टिस ही आपको परफेक्ट बना सकता है। मैंने पिछली वीडियो में बताया था ना कि जब तक आप खुद से प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक आपको, मैं जब पढ़ा रहा हूँ तो देख के लगेगा कि काफ़ी ईजी है, लेकिन आप जब खुद से करने बैठोगे ना तब आपको लगेगा कि हाँ भाई किसमें कितना दम है वो अभी पता चल रहा है। तो ये चीज़ ज़रूर करना, ज़रूर से ज़रूर करना ये होमवर्क, ठीक है। इसको बिल्कुल भी इग्नोर मत करना। नोट्स में डिस्क्रिप्शन के लिंक में जो आपको फोल्डर मिलेगा गूगल ड्राइव का, उसमें ये नोट्स में आपको मिल जाएगा। साथ में ये जो अभी मैंने जर्नल वर्नल किया ना, ये सारा भी आपको नोट्स में मिल जाएगा। ओके, तो इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करता हूं कि आपको चीज़ें पसंद आई। वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना अगर अभी तक नहीं किया है तो। आपका दिन शुभ हो।